हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं किस तरह से आप एलिवेशन को बना सकते हैं अपने सॉफ्टवेयर में। तो इस वीडियो में आप लोग Zero से सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप 3D को बनाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये 3D बना हुआ है, तो यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग Zero से सीखने वाले हैं इस वीडियो में, तो बने रहिए वीडियो में। और अब यहाँ पर इसका इमेज मैं दिखा दूँ आपको, जिससे यहाँ पर आपको समझ आए। तो देख सकते हैं यहाँ पर रेंडर व्यू है, और रेंडर कैसे करना है, इमेज कैसे निकलता है, तो पूरा डिटेल में आप लोग वीडियो में सीखने वाले हैं। तो पेड़ देख सकते हैं यहाँ पे लगा हुआ है, किस तरह से यहाँ पर पेड़ को लगाना है और यहाँ पे किस तरह से यहाँ पे डिज़ाइन करना है। तो यहाँ पर फ़ोटोशॉप का भी यूज़ हुआ है, तो उस पर भी वीडियो आएगा, तो डिटेल में आप लोग सीखने वाले हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा व्यू है यहाँ पर, और कैमरा किस तरह से सेट करना है और किस तरह से रेंडर करना है, तो पूरा डिटेल में आप लोग सीखेंगे। तो उससे पहले आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो मिस ना हो। तो बिना वेस्ट के टाइम चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर को ओपन करा लेना है। तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर 3ds max है, तो 3ds max को ओपन करा लेंगे। सॉफ्टवेयर ओपन होने के बाद तो इस तरह से यहाँ पे आपका इंटरफेस दिखेगा, कुछ इस तरह, टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और यहाँ पे लेफ्ट व्यू और ये पर्सपेक्टिव व्यू दिखेगा। तो यहाँ पर आपको जिसका 3D बनाना है तो आपको यहाँ पे प्लानिंग को यहाँ पर इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो प्लान लाने के लिए आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा फाइल के ऑप्शन में, और फाइल के ऑप्शन में आपको मिलेगा इंपोर्ट का ऑप्शन, तो इंपोर्ट पे जाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा इंपोर्ट, तो इंपोर्ट पे क्लिक कर लेना है। और जहाँ पर आपका प्लान है वहाँ पर उस फोल्डर में जाना है और प्लान को ओपन करा लेना है। इस तरह यहाँ पर ओपन करना है और यहाँ पे कुछ ऑप्शन पूछेगा तो ओके कर देना है। और देख सकते हैं यहाँ पे प्लान इंपोर्ट हो चुका है। और यहाँ पे टॉप व्यू देख सकते हैं, यहाँ पे टॉप व्यू में प्लान दिख रहा है और पर्सपेक्टिव में यहाँ पे दिख रहा है प्लान। तो टॉप व्यू में देख सकते हैं यहाँ पर।
और ये जो लाइन दिख रहा है यहाँ पर ये, ये ग्रिड है। तो ग्रिड को अगर हटाना हो तो आपको तो यहाँ पे जी प्रेस करेंगे तो आपका ये ग्रिड हट जाएगा, और वापस लाना है तो जी प्रेस करेंगे आपका ग्रिड आ जाएगा। तो यहाँ पर इसको हटा देते हैं जी प्रेस करके। और यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर वॉल बनाने के लिए आप यहाँ से बहुत तरह से आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं जैसे बता रहा हूँ यहाँ पर उस तरह से आप करेंगे तो यहाँ पर फास्ट ड्राइंग को बना सकते हैं अपने 3D को। तो यहाँ पर आप वॉल, वॉल बनाने के लिए आप यहाँ बॉक्स से बॉक्स ले सकते हैं। तो यहाँ से अगर यहाँ पे पॉइंट पकड़ना है तो यहाँ पर आपको स्नैप ऑन करना पड़ेगा। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर ये पॉइंट कॉर्नर पॉइंट पकड़ रहा है। तो अगर कॉर्नर पॉइंट आपका नहीं पकड़ रहा है तो यहाँ पर एस प्रेस करेंगे तो आपका ये पॉइंट शो करने लगेगा। अब यहाँ से आप ड्रैग करते हुए यहाँ से जितना आपको बनाना हो यहाँ पे इस तरह यहाँ पर एक बॉक्स ले सकते हैं। तो बॉक्स यहाँ से मैं लिया हूँ। तो यहाँ पर आपको जाना है स्टैंडर्ड में जाना है और यहाँ पे ज्योमेट्री मिलेगा, स्टैंडर्ड प्रिमिटिव में जाकर और यहाँ पे बॉक्स को क्लिक कर लेना है। और यहाँ से आप इस तरह ड्रैग करते हुए यहाँ पर एक वॉल को बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे 3D देखने के लिए आपको यहाँ पर पर्सपेक्टिव में जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे और इसको बड़ा करना है तो यहाँ पर इस व्यू को बड़ा करने के लिए अल्ट डब्ल्यू प्रेस करेंगे तो आपका ये बड़ा हो जाएगा। और अगर इसको रोटेट करना है, इसको घुमाना है तो आप यहाँ पे अल्ट प्रेस करेंगे और माउस का बीच वाले बटन से आप यहाँ से इसको ड्रैग करते हुए आप इसको रोटेट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक बॉक्स यहाँ पर दिख रहा है। इस तरह से यहाँ पर बॉक्स लेकर बनाएंगे वॉल तो बहुत ही ज़्यादा समय लगेगा। तो मैं यहाँ पर फास्ट काम करने के लिए आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। अगर आपको फास्ट काम करना है तो आप जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरह यहाँ पर आप करेंगे। तो यहाँ पर इसको छोटा करना है, अल्ट डब्ल्यू प्रेस करेंगे तो आपका ये जो व्यू है आपका छोटा हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको टॉप व्यू में जाना है, यहाँ पे टॉप व्यू में सेलेक्ट करेंगे और अल्ट डब्ल्यू प्रेस करेंगे तो ये आपका टॉप व्यू ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको वॉल बनाना है तो वॉल बनाने के लिए आपको यहाँ पर लाइन लेना पड़ेगा। तो लाइन यहाँ पर कहाँ पे मिलेगा, तो आप पर यहाँ पर इस शेप के ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पर शेप के ऑप्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर एसपी लाइन मिलेगा। तो एसपी लाइन में यहाँ पर लाइन मिलेगा तो आप यहाँ से लाइन क्रिएट कर सकते हैं और स्नैप ऑन करेंगे तो आपका ये पॉइंट शो करेगा। अब इस तरह यहाँ पर क्लिक करते हुए यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका ये लाइन बनेगा, ठीक है। और अगर आपका ये गलत हो जा रहा है लाइन तो आप पीछे जाना चाह रहे हैं तो बैक स्पेस प्रेस करेंगे तो आपका ये पीछे आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका लाइन टेढ़ा जा रहा है, आप सीधा नहीं सीधा करना है तो सीधा करने के लिए आपको यहाँ पर शिफ्ट प्रेस करना है तो आपका ये जो लाइन है आपका यहाँ पर सीधा होगा। अब यहाँ पे क्लिक कर लेना है तो आपका ये लाइन बन जाएगा। इस तरह से यहाँ पर लाइन को ड्रॉ कर लेना है।
और जहाँ डोर है और विंडो है वहाँ पर भी हमको क्लिक कर लेना है, जिससे यहाँ पर हमको इसको बुलियन करने में आसानी होगा, जिससे हमको यहाँ पर सबट्रैक्ट पड़े होंगे ऑटोकैड में। यहाँ पर कमांड यहाँ पे चेंज हो गया है, यहाँ पर बुलियन कमांड हो गया है। तो यहाँ पर इस तरह यहाँ पर पॉइंट दे देना है जहाँ जहाँ डोर है और विंडो है। यहाँ पे क्लोज के ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे आपको पूछेगा क्लोज एसपी लाइन, तो यहाँ पर यस कर देना है, तो ये जो लाइन है क्लोज हो जाएगा। अब यहाँ पे स्नैप ऑन है तो यहाँ पे ऑफ करने के लिए एस प्रेस करेंगे तो आपका ऑफ हो जाएगा, और डब्लू प्रेस करेंगे तो आपका ये एसपी लाइन यहाँ पर शो करेगा। यहाँ से आप ड्रैग करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मूव करता हूँ, इस तरह से यहाँ पर मूव कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जो आउटर लाइन में यहाँ पर एसपी लाइन बनाया हूँ, यहाँ से ये लाइन शो कर रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे पीछे जाना है तो कंट्रोल जेड करेंगे तो आपका ये पीछे जाएगा। अब यहाँ पे आपको वॉल बनाने के लिए यहाँ पर आपको माउस का राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा कन्वर्ट टू, तो कन्वर्ट टू में जाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा कन्वर्ट टू एसपी लाइन, तो एडिटेबल एसपी लाइन पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आपको एरो का सिंबल मिलेगा तो एरो पे क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल कर लेना है। एसपी लाइन पे क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा आउटलाइन, तो आउटलाइन में हमको यहाँ पर जितना ऑफसेट करना है, वॉल बनाना है, उतना हम यहाँ पर आउटलाइन देंगे। तो यहाँ पर आउटलाइन में हम यहाँ पर साढ़े चार इंच का देते हैं, तो साढ़े चार इंच का यहाँ पर डिस्टेंस लेके आउटलाइन दे देते हैं, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर ये आउटलाइन ले लिया है। अब यहाँ पे पर्सपेक्टिव में आपको दिखा दें तो देख सकते हैं यहाँ पर ये पर्सपेक्टिव में ये लाइन जो है यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सॉलिड बनाना है वॉल, तो सॉलिड वॉल कैसे बनाएंगे, यहाँ पर एक्सट्रूड कमांड से बनाएंगे। तो यहाँ पर एक्सट्रूड कमांड लेने के लिए आपको यहाँ पर पहले यहाँ पर लाइन को सेलेक्ट कर लेंगे, तो यहाँ से इस लाइन को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से मॉडिफाई लिस्ट में जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है एक्सट्रूड। यहाँ पर ई एक्स टाइप करेंगे तो आपका ये एक्सट्रूड आ जाएगा। अब यहाँ से एक्सट्रूड आ गया। अब यहाँ पे सॉलिड जितना बनाना है यहाँ पर अमाउंट डालेंगे, तो अमाउंट यहाँ पे दिया हुआ है तो अमाउंट को यहाँ पर डाल देंगे। तो जितना हमको हाइट चाहिए यहाँ पर उतना अमाउंट डाल देते हैं। तो यहाँ पर मुझे दो फीट का डिस्टेंस चाहिए तो यहाँ पर दो फीट का यहाँ पर अमाउंट डाल देते डाल देते हैं।
ठीक है, दो फीट इसलिए ले आऊँ यहाँ पर जो फ्लोर से यहाँ पर ऊपर की तरफ यहाँ पर दो फीट रहेगा, क्योंकि हमको यहाँ पर सबट्रैक्ट करना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पर दो फीट लिया हूँ। अब यहाँ पे आपको इसको कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली में कन्वर्ट करना है इस सॉलिड ऑब्जेक्ट को। तो इसको सेलेक्ट करना है और माउस का राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा कन्वर्ट टू, तो कन्वर्ट टू में जाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली, तो पॉली को सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर आपको मिलेगा बहुत सारे ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर पॉलीगॉन पे क्लिक कर लेना है और जो हमारा ये वॉल है ऊपरी वाली फेस को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है और नीचे स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पर आपको मिलेगा एडिट पॉली, तो एडिट पॉली में जाएंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा एक्सट्रूड का ऑप्शन, तो एक्सट्रूड पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर इसी तरह अमाउंट डालेंगे, तो हमको अमाउंट यहाँ पर लेना है पाँच फीट का, तो हमारा जो विंडो रहेगा यहाँ पर पाँच फीट का रहेगा, तो यहाँ पर पाँच फीट अमाउंट डाल के यस कर लेते हैं। ठीक है, इस तरह यहाँ पर कर लेना है। अब यहाँ पर हमको ये दो फीट लिए और यहाँ पर पाँच फीट लिए, तो टोटल यहाँ पे सात फीट हो चुका है। और जो हमारा टोटल वॉल रहेगा तो यहाँ पे ग्यारह फीट का रहेगा। तो हमको यहाँ पर और यहाँ पे एक्सट्रूड करना पड़ेगा, तो एक्सट्रूड करा लेते हैं हमको। यहाँ पर एक्सट्रूड करना है आपको यहाँ पर साढ़े तीन फीट, तो यहाँ पर तीन फीट छः इंच का डिस्टेंस लेके एक बार और एक्सट्रूड कर देंगे और पॉलीगॉन को ऑफ ऑफ कर देंगे इस तरह। और यहाँ पर हमारा एज नहीं दिख रहा है, एज आपको देखने के लिए यहाँ पर यहाँ पर डिफ़ॉल्ट शेडिंग के ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको मिलेगा हिडन लाइन, या आप एज देखना चाह रहे हैं तो एज फेस को ऑन करेंगे तो आपका एज शो करेगा। इस तरह से यहाँ पर एज को शो कर लेना है। ठीक है, और जहाँ पर हमको डोर और विंडो बनाना है वहाँ पर हमको बुलियन करना है, तो बुलियन करने के लिए यहाँ से हम वो पॉलीगॉन को सेलेक्ट करेंगे। तो जहाँ जहाँ डोर है, हमारा डोर विंडो है, वहाँ पर हम पॉलीगॉन से सिलेक्शन ले लेंगे इस तरह, अंदर और बाहर दोनों तरफ, और यहाँ पर भी ले लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पर हम इसको काटने के लिए यहाँ पर हम ब्रिज कमांड का यूज करेंगे। तो यहाँ पर एडिट पॉली का ऑप्शन में आपको मिलेगा ब्रिज, तो ब्रिज पे क्लिक करेंगे तो आपका ये जो डोर विंडो पे सिलेक्शन लिए है पॉलीगॉन, तो हमारा उतना एरिया कट हो जाएगा। और यहाँ पे यस कर देना है और ऊपर की साइड में जाना है, पॉलीगॉन ऑफ कर देना है। और हमको यहाँ पर ये भी डोर है तो यहाँ पर भी हमको कटिंग करना है, तो यहाँ पर एज ले लेते हैं जिससे हमको यहाँ पर पॉलीगॉन करने में, बुलियन करने में आसानी हो, सॉरी यहाँ पर ब्रिज करने में। तो यहाँ से एक एज ले लेते हैं, तो इसको यहाँ पर इस तरह सेलेक्ट करेंगे इस तरह से यहाँ पे ड्रैग करते हुए सेलेक्ट कर लेते हैं जितना भी एज है। और यहाँ पर एज लेना है हमको एक और, तो एज लेने के लिए आपको यहाँ पर कन्वर्ट में जाना है। यहाँ पे एडिट एज के ऑप्शन में आपको कन्वर्ट मिलेगा, तो कन्वर्ट पे क्लिक करेंगे तो एक लाइन यहाँ पर यहाँ पर ड्रॉ हो जाएगा, इसे कहते हैं एज, ठीक है। और यहाँ पर यस कर देते हैं, इस तरह आपका ये एज आ जाएगा। अब यहाँ पे हमको टॉप व्यू में जाकर देखना है, तो टॉप व्यू में जाने के लिए आपको यहाँ पर अल्ट डब्ल्यू प्रेस करना है और यहाँ से आप टॉप व्यू में आ जाएंगे और देख सकते हैं यहाँ पे एज दिख रहा है, बट हमारा यहाँ पर एज जो है बहुत यहाँ पर क्रॉस है और हमको यहाँ पर स्ट्रेट करना है, सीधा करना है। तो हमको सीधा करने के लिए इस एज को तो यहाँ पर आर प्रेस करेंगे और यहाँ पे वाई डायरेक्शन में इसको इस तरह यहाँ पर नीचे की तरह यहाँ पे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर जितना यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे नीचे की डायरेक्शन में तो ये सीधा हो जाएगा। और डब्लू प्रेस करना है और यहाँ से इसको सेट कर लेंगे, सॉरी। और यहाँ पर हमको इस तरह यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर इस तरह ड्रॉ कर रहे हैं तो ये जो हमारा एज है यहाँ पे टेढ़ा जा रहा है, तो सीधा करने के लिए आप यहाँ से स्नैप पे राइट क्लिक करेंगे और ऑप्शन के यहाँ पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर मिलेगा एनेबल एक्सेस, तो इसको ऑन कर देंगे। इसको ऑन करने से यहाँ पर इसको ये जो एज है यहाँ पर जो हमारा भाग रहा था वो सही हो जाएगा। अब यहाँ से पर्सपेक्टिव में आना है और यहाँ पे पॉलीगॉन सिलेक्शन लेना ले लेना है, तो इसको यहाँ पर मिनिमाइज़ कर देंगे, एस प्रेस करेंगे, यहाँ पर स्नैप को ऑफ कर लेते हैं और पॉलीगॉन को ऑन करेंगे और हमको डोर का पॉलीगॉन यहाँ से सिलेक्शन ले लेना है। इस तरह यहाँ पर आप सिलेक्शन ले लेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर सिलेक्शन ले लिया है हमने, एज यहाँ पर एक ड्रॉ कर कर लिया है, इसलिए यहाँ पर ये दिख रहा है। अब यहाँ पे पॉलीगॉन सिलेक्शन लेकर और यहाँ पर ब्रिज कर देना है, तो ब्रिज करेंगे तो ये हमारा जो डोर रहेगा यहाँ पे कटिंग हो जाएगा और यहाँ पे यस कर देंगे। अब यहाँ पे पॉलीगॉन को ऑफ करा लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से यहाँ पर बहुत ही आसानी से यहाँ पर डोर और यहाँ पर वॉल को तुरंत क्रिएट कर सकते हैं, बनाकर आप यहाँ पर डोर और विंडो को कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं कि किस तरह से डोर और विंडो बनाते हैं, क्रिएट करते हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा।